एक बार स्वामी विवेका नंजी बनाज की गलियों में टहल रहे थे तब ही उन्होंने पीछे मुड़ के देखा कि धेर सारे बंदर उनका पीछा कर रहे थे स्वामी जी डर के मारे तेजी से भागने लगे जैसे ही स्वामी जी तेजी से भागे सारे बंदर भी उन्हें तेजी से दोड़ाने लगे और उन्हें परिसान करने लगे स्वामी जी जितना अपने आपको बचाने के लिए उनसे भागते वो उन्हें उतना ही परिसान करते जा रहे थे उनको कुछ नहीं समझ में आ रहा था कि अब क्या करूँ तभी सामने से एक व्यक्ति आता है और स्वामी जी से बोलता है कि तुम इन बंदरों से डरो मत तुम जितना डरोगे ये बंदर तुम्हें उतना ही डराएंगे इनका सामना करोगे तो ये सब भाग जाएंगे इनका सामना करो इनसे डरो मत तो फिर स्वामी जी भी उन बंदरों का सामना करने के लिए उनकी तरफ देखकर जोड से चिलाते हैं जिसके कारण वो सब बंदर भी भाग जाते हैं गायब हो जाते हैं और फिर स्वामी जी ने इस घटना को एक शीक की तरह लिया और लोगों को समझाया कि हमारी life की जितनी भी problem और negative सोच होती है वह इनी बंदरों की तरह होती है हम जितना इसे डर कर भागते हैं ये problems और negative सोच के बंदर हमें उतना ही डराते हैं और परिशान करते हैं जिस प्रकार मैंने उन बंदरों का सामना किया था, ठीक उसी प्रकार, अगर हम अपनी लाइफ में प्राब्लम्स और निगेटिवटी का डट कर सामना करेंगे, उनके सामने डट कर खड़े हो जाएंगे, तो वो सब तुरंद गायब हो जाएंगे.